हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SSC VIDYALAYA में। साथियों, अभी हम लोग बात करने वाले हैं plinth to paramount book by Neetu Singh का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के बारे में। साथियों, जैसा ही आप, जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको लेटर ए से लेटर यम तक के सारे वर्ड, सारे वोकैब को ट्रिक के माध्यम से करा दिया है। आज हम लोग बात करने वाले, करने वाले हैं लेटर एन और लेटर ओ को। मैं लेटर एन और लेटर ओ के जितने भी वोकैब आपके इस बुक में दिए गए उन सारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को ट्रिक के माध्यम से बताने वाला हूं। तो ये सेशन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज 5 सितंबर है और 5 सितंबर को हम सभी देश के पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के जन्म के उपलक्ष्य में शिक्षक दिवस मनाते हैं। तो आप सभी को, जितने भी लोग देख रहे हैं, आप सभी को शिक्षक दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं, हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए आज का सेशन हम लोग शुरुआत करते हैं। तो साथियों, आज का जो सबसे पहला वर्ड होने वाला है वो वर्ड नंबर 315 है और वो वर्ड है साथियों नेव। साथियों, आज का पहला वर्ड है नेव। नेव का मतलब क्या होता है? तो सबसे पहले बात करते हैं नेव का मतलब। नेव का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? तो साथियों, इसका मतलब होता है having natural simplicity of nature, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो सिंप्लिसिटी हो, आ, मतलब उसके व्यवहार में जो हो वो आ, मतलब सिंपल रहता हो, ज्यादा दिखावटी ना हो वो, ठीक है। तो एक ऐसा व्यक्ति जिसका नेचर ही सिंपल हो, यानी उसको अगर आप हिंदी में बोले, उसको बोलचाल की भाषा में बोले तो एकदम सीधा साधा बच्चा है ना, सीधा साधा लड़का, सीधा साधा व्यक्ति, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं साथियों, नेव। अब बात करते हैं कि इसको आप याद कैसे रखेंगे। तो देखते हैं ये जो वर्ड है इसका ट्रिक देखते हैं। तो साथियों नेव, नेव से आप रिलेट करेंगे नेवी को, ठीक है। नेव से आप किसको रिलेट करेंगे, नेवी। तो साथियों नेवी के जितने भी ऑफिसर्स होते हैं, नेवी के जितने भी सोल्जर्स होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, वो बहुत ही हम्बल होते हैं, सीधा साधा होते हैं, ठीक है। तो आपको नेव से नेवी याद रखना है और नेवी के जो, जो भी लोग होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत हम्बल होते हैं, बहुत सीधा साधा होते हैं, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं अगले वर्ड की ओर। अगला वर्ड है आपका साथियों नारकोटिक्स। अगला वर्ड है वर्ड नंबर 316 नारकोटिक्स। साथियों बात करेंगे नारकोटिक्स का मतलब क्या होता है। नारकोटिक्स का मतलब होता है a medicine that induces sleep. एक ऐसा दवा, एक ऐसी दवाई जो मतलब जिस, देखिए यहां पर आपके वन वर्ड में दिया हुआ है कि एक ऐसी, एक ऐसी दवाई जो मतलब स्लीप को इंड्यूस करती है। कहने का मतलब कि अगर उसका हम सेवन करते हैं तो हमें नींद ज्यादा आता है, ठीक है। लेकिन नारकोटिक्स मतलब नारकोटिक्स सिर्फ नींद से रिलेट नहीं करता, वैसी सारी दवाइयां जिसमें नशा हो, वो हमारे हेल्थ के लिए वो हानिकारक हो, उन सारी मेडिसिन्स को, उन सारी दवाइयों को हम लोग नारकोटिक्स कहते हैं, ठीक है। तो आप स्लीप, स्लीप पर मत जाएंगे, ठीक है। जितने भी दवाएं, जितने भी दवाएं जो हमारे शरीर के लिए हार्मफुल है, उन सारी दवाओं को हम क्या कहेंगे, नारकोटिक्स कहेंगे। और ये ऐसी दवाएं होती है साथियों कि अगर वैसी दवा को अगर आप एक बार लेते हैं तो आप उसके आदी हो जाते हैं, यानी आप अगर नेक्स्ट बार वो दवा आपको नहीं मिलती है तो काफी आप बेचैन हो जाते हैं, ठीक है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं नारकोटिक्स। इसको याद कैसे रखना है, तो साथियों नारकोटिक्स एक विभाग भी होता है नारकोटिक्स, ठीक है। अभी आ, कुछ महीनों पहले आपने सुना होगा कि जब सुशांत सिंह राजपूत, अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का आ, जब उन्होंने आत्महत्या की तो आ, बहुत सारे मतलब न्यूज में ये वर्ड आपको सुनने को मिला होगा, ठीक है। और बहुत सारे लोग ड्रग, है ना, ड्रग विभाग में, सॉरी ड्रग लेने के आरोप में पकड़ाए थे। तो ड्रग लेने के आरोप में उनको पकड़ा कौन था, तो ये नारकोटिक्स विभाग के व्यक्ति थे, ठीक है। तो नारकोटिक्स आपको इस तरीके से याद करना है, ठीक है साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड आपका होने वाला है नेचुरलिज्म। अगला वर्ड है साथियों 317, क्या है वर्ड? नेचुरलिज्म। साथियों इसका मतलब क्या होता है? एडहेरेंस और attachment to what is natural, यानी कोई भी चीज हो सकता है, ठीक है, जो प्रकृति से जुड़ा हुआ हो, नेचुरल हो, ठीक है, कोई भी चीज, एनीथिंग जो प्रकृति से जुड़ा हुआ उसे हम लोग क्या कहते हैं? नेचुरलिज्म, ठीक है। अगर शुद्ध हिंदी पर जाएं तो इसका हिंदी होता है प्रकृतिवाद। याद कैसे रखेंगे, तो साथियों इसके रूट वर्ड को आप देखें, इसका रूट वर्ड लिखा हुआ नेचर, इस नेचर से बना है नेचुरलिज्म, ठीक है। तो नेचर का मतलब आप सभी को पता है, नेचर का मतलब क्या होता है? नेचर का मतलब होता है प्रकृति। तो नेचर से बना है नेचुरलिज्म, तो प्रकृति से क्या हो जाएगा? प्रकृतिवाद, यानी कोई भी चीज, ठीक है, जो नेचर से रिलेटेड हो, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया होगा, आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है आपका वर्ड नंबर 318। अगला है साथियों वर्ड नंबर 318 वर्ड है साथियों नियोगेमिस्ट। नियोगेमिस्ट का मतलब क्या होता है? One who is recently married, यानी एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा वन का मतलब व्यक्ति भी हो सकती है, कोई व्यक्ति भी हो सकता है, कोई महिला भी हो सकती है, ठीक है। One who is recently married, यानी कोई भी व्यक्ति, कोई भी महिला जिसका भी हाल फिलहाल में शादी हुआ हो, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? नियोगेमिस्ट। अगर हिंदी में बात करें तो इसी को कहते हैं नवविवाहित, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसका भी आ, आ, हाल फिलहाल में ही विवाह हुआ हो या फिर कहें तो शादी हुआ हो, ठीक है। याद कैसे रखेंगे, इसका ट्रिक देखते हैं साथियों। गेम का मतलब क्या होता है? ये रूट वर्ड है जी ए एम, ठीक है, इसका मतलब मैरिज होता है, ठीक है। अगर कहीं भी ये वर्ड दिखे आपको जी ए एम तो ये मैरिज को डिनोट करता है, ठीक है। गेम जो वर्ड होता है वो शादी यानी मैरिज को डिनोट करता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर रूट वर्ड आपको दिखा गेम और उसके आगे लगा हुआ नियो। नियो मतलब होता है नया, ठीक है। नियो अगर कहीं भी रहे साथियों इसका मतलब क्या होता है? नियो का मतलब होता है नया, ठीक है। तो नियोगेमिस्ट, नियोगेमिस्ट का मतलब क्या हो गया? नया विवाह, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसका हाल फिलहाल में अभी शादी हुआ हो, नियोगेमिस्ट, ठीक है। ये क्लियर हो गया होगा। चलिए इसको इरेज करते हैं। अगला वर्ड देखते हैं, वर्ड नंबर 319। अगला है साथियों प्लिंथ टू पैरामाउंट बुक का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का वर्ड नंबर 319 नेपोटिज्म। बहुत बार आपने सुना होगा, बहुत ही कॉमन वर्ड है। आपने अक्सर यह सुना होगा कि बॉलीवुड में, बॉलीवुड में नेपोटिज्म बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? भाई भतीजावाद।
आपका वर्ड नंबर 319 क्या है? नेपोटिज्म। इसी को हम लोग क्या कहते हैं साथियों? भाई भतीजावाद, यानी undue favour shown to one's own relatives. अब समझिए ये होता क्या है, ठीक है। भाई भतीजावाद आपने वर्ड तो सुना होगा लेकिन बहुत लोग इसका मतलब नहीं जानते। साथियों आप ऐसे समझिए कि आप किसी भी जॉब के लिए आपने अप्लाई किया, ठीक है, ये हर विभाग में हो सकता है, हर एक तरफ हो सकता है। जॉब माने कि एक जगह खाली है, ठीक है, इस जगह, इस जगह पर पोस्टिंग के लिए दो व्यक्ति ने अप्लाई किया, ठीक है। एक व्यक्ति, देखिए यहां पर इस, या, इसका जो बॉस है, इस पद पर जो व्यक्ति नियुक्त करने वाला है, यानी जो इस पद पर नियुक्त, कोई भी व्यक्ति को इस पद के लिए नियुक्त करेगा, यहां का जो बॉस है, ठीक है, उसके सामने दो व्यक्ति पहुंचे, ठीक है, दो व्यक्ति पहुंचे और दोनों क्या थे, दोनों क्या थे, एक से एक होनहार थे और दोनों में कंपटीशन हो रहा था इस पद को पाने के लिए। तभी एक तीसरा व्यक्ति आ गया और ये जो तीसरा व्यक्ति था साथियों, ये बॉस का कोई रिलेटिव्स था, ठीक है, ये जो तीसरा व्यक्ति था ये बॉस का कोई रिलेटिव्स था। तो ये व्यक्ति ने क्या किया कि इन दोनों को दरकिनार करते हुए इस व्यक्ति को डायरेक्ट इस पद पर बैठा दिया। तो इसी, ये प्रोसेस को कहते हैं भाई भतीजावाद, यानी कोई व्यक्ति जो उस जगह के लिए फिट है या नहीं, ये बिना जाने हुए हम किसी अपने परिचित को, अपने रिलेटिव्स को आ, कोई मतलब अनड्यू फेवर दे दे, मतलब आ, और लोगों से हटकर फेवर दे दे, अनड्यू फेवर, उसी को हम लोग कहते हैं भाई भतीजावाद, ठीक है। तो ये कॉमन वर्ड था, इसमें ट्रिक की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला वर्ड है साथियों न्यूरोटिक। साथियों देखते हैं न्यूरोटिक का मतलब क्या होता है। न्यूरोटिक का मतलब होता है अत्यंत संवेदनशील या फिर चिंतित, एक्सेसिव सेंसिटिव, या फिर आप कह सकते हैं एंक्सियस और ऑब्सेसिव। साथियों समझते हैं पहले न्यूरोटिक होता क्या है। एक ऐसा भाग, एक ऐसा जगह जो बहुत ही ज्यादा संवेदनशील हो, सेंसिटिव हो। सेंसिटिव आपने बहुत जगह लिखा देखा होगा कि it is a sensitive zone, ठीक है। या फिर ऐसे बात करें कि हमारे शरीर का जो माइंड है वो क्या है, एक सेंसिटिव भाग है, संवेदनशील है। अगर उस पर कोई, अ, किसी भी चीज से हिट किया जाए तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ह्यूमन माइंड जो होता है वो सेंसिटिव जोन होता है, क्लियर, सेंसिटिव पार्ट होता है हमारे शरीर का। अब बात करते हैं आप इसको याद कैसे रखेंगे, न्यूरोटिक वर्ड को आप याद कैसे रखेंगे, ठीक है। तो साथियों एक वर्ड आपने सुना होगा न्यूरॉन, ठीक है, आपने एक वर्ड सुना होगा न्यूरॉन। न्यूरॉन जो है हमारे तंत्रिका तंत्र की एक इकाई है, एक यूनिट है, स्मॉल यूनिट है, ठीक है। तो न्यूरॉन जो है साथियों ये काफी सेंसिटिव होता है। न्यूरॉन इज अ सेंसिटिव, आप कह सकते हैं sensitive zone, sorry sensitive unit. तो न्यूरॉन से आपको याद रखना है न्यूरोटिक को। जब भी अगर आपके एग्जाम में कभी भी न्यूरोटिक वर्ड दिखे या फिर कहीं भी न्यूरोटिक वर्ड दिखे तो आपको रिलेट करना है न्यूरॉन से, ठीक है। न्यूरॉन न्यूरोटिक, चूंकि न्यूरॉन सेंसिटिव है तो न्यूरोटिक का मतलब क्या हो जाएगा, अत्यंत संवेदनशील, एक्सेसिव सेंसिटिव, ठीक है, याद रहेगा।
चलिए, ये बस एक निमोनिक, अ, निमोनिक था आपको याद करवाने का। चलिए अगला वर्ड है न्यू फैंगल्ड। देखते हैं इसका मतलब क्या होता है। साथियों न्यू फैंगल्ड का मतलब होता है न्यूली डेवलप्ड। न्यू फैंगल्ड का मतलब क्या होता है? न्यूली डेवलप्ड एंड अनफैमिलियर, यानी एक ऐसा चीज जो भी हाल फिलहाल में डेवलप हुआ हो और अनफैमिलियर हो, ठीक है, नई अनजानी चीज, यानी जिसके बारे में हमें ज्यादा कुछ पता ना हो, न्यू फैंगल्ड उसी को कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसको आप याद कैसे रखेंगे, न्यू फैंगल्ड को आप याद कैसे रखेंगे। साथियों न्यू फैंगल्ड में शुरुआत ही लिखा हुआ न्यू, न्यू का मतलब क्या होता है? नया। न्यू फैंगल्ड यानी जब भी वर्ड आया न्यू, सॉरी जब भी वर्ड आया न्यू फैंगल्ड तो उसमें शुरुआत में न्यू, तो न्यू से आपको रिलेट करना नई चीज है ना, नई चीज। और फैंगल्ड यानी एक ऐसा चीज जो अनफैमिलियर हो, न्यू फैंगल्ड, न्यू मतलब नया, फैंगल्ड मतलब अनफैमिलियर। तो एक ऐसा चीज जो अभी हाल फिलहाल में डेवलप्ड हुआ हो और वो अनफैमिलियर हो, यानी उसके बारे में हमें कुछ भी पता ना हो, अनजाना हो, है ना, अनजानी चीज। तो न्यू फैंगल्ड आप याद रखेंगे, ठीक है, याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए कोशिश करना है कि आप क्लास में याद याद रखते जाएँ, क्योंकि बाद में आपको बार-बार वीडियो देखना ना पड़े, इसलिए आप कोशिश करें कि याद करते जाएँ, ठीक है। ट्रिक के माध्यम से आप इसे याद करते जाएँ, अच्छा रहेगा। चलिए अगला वर्ड है साथियों नॉन एंटिटी। देखते हैं ये जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है। नॉन एंटिटी का मतलब होता है person of no importance. Non entity यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसका कोई अस्तित्व ही ना हो, एक ऐसा व्यक्ति जो अस्तित्वहीन हो, पर्सन ऑफ नो इंपॉर्टेंस, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहेंगे? नॉन एंटिटी कहेंगे, अस्तित्वहीन व्यक्ति। अब देखिए बात करते हैं इसको आप याद कैसे रखेंगे, नॉन एंटिटी को आप याद कैसे रखेंगे। साथियों आप जब भी नॉन एंटिटी वर्ड दिखे तो आप इस, आपको इसे पढ़ना है नो आइडेंटिटी, ठीक है, no identity. Non entity equals to no identity, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास कोई पहचान ही ना हो, अस्तित्व ही ना हो, ठीक है। नॉन एंटिटी को आप क्या पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे, नो आइडेंटिटी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस वर्ड को आसानी से याद रख पाएँगे। ये क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है वर्ड नंबर 323, नॉन पैरेलल। साथियों ये वर्ड है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आया हुआ वर्ड है नॉन पैरेलल। इसका मतलब क्या होता है? पर्सन और thing which has no equal. Person और थिंग which has no equal, यानी एक, एक ऐसा व्यक्ति या फिर एक ऐसा वस्तु जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो, अद्वितीय, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? अद्वितीय। एक ऐसा व्यक्ति या एक ऐसा वस्तु जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो, जैसे क्या ताजमहल, कोई दूसरा ताजमहल है क्या? ठीक है, एग्जैक्ट नहीं है ना, तो वो अद्वितीय है, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो नॉन पैरेलल का मतलब क्या होता है? अद्वितीय, एक ऐसा व्यक्ति जिसके जिसके जैसा कोई और दूसरा हो ही नहीं। क्लियर।
याद कैसे रखेंगे, इसका ट्रिक देखते हैं। तो साथियों जब भी नन पैरेलल वर्ड आपको दिखे तो इसको आप याद रखना, नन पैरेलल, इसका मतलब याद रखना कि जिसके पैरेलल कोई ना हो, नन पैरेलल, ठीक है, जिसके पैरेलल आप ऐसे याद रखना not parallel, not parallel. Parallel मतलब क्या होता है, किसी के समान, समानांतर, है ना, तो नॉट पैरेलल। नॉन पैरेलल को आपको याद क्या रखना है, नॉट पैरेलल, यानी एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा वस्तु जिसके पैरेलल कोई ना हो, जिसके समान कोई ना हो, अद्वितीय हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो वर्ड है साथियों नोटोरियस। अगला वर्ड है नोटोरियस। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हैविंग एन इविल रिपुटेशन, एक ऐसा व्यक्ति जो कुख्यात हो, बदनाम हो, बहुत ही ज्यादा बदनाम हो। कुख्यात का मतलब क्या होता है, देखिए एक वर्ड है विख्यात, फेमस, ठीक है, दोनों में अंतर समझिएगा। एक वर्ड है फेमस, फेमस का मतलब होता है विख्यात, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है विख्यात। विख्यात साथियों, साथियों एक ऐसा, एक ऐसा वर्ड है जो साथियों विख्यात जो है वो पॉजिटिव वर्ड है, ठीक है, मतलब आपके बारे में बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन पॉजिटिव रूप में, लेकिन इसी का जस्ट अपोजिट है आपका कुख्यात, ठीक है, हैविंग एन इविल रिपुटेशन, यानी आप, आपके बारे में बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन किस वे में, तो निगेटिव वे में, है ना, निगेटिव में। कुख्यात यानी आप बहुत बदनाम है, आप बहुत बड़े चोर होंगे, आप बहुत बड़े मतलब कोई क्रिमिनल होंगे, ठीक है, तब आपको कहा जाएगा नोटोरियस, ठीक है। और अगर आप बहुत बड़े ऐसे, ऐसे कहें कि आप बहुत बड़े कोई भी चीज, कोई बढ़िया काम आप किए है ना, बहुत बड़े क्रिकेटर है, बहुत बड़े आप साइंटिस्ट हैं, ठीक है, तो उसके लिए क्या, क्या वर्ड यूज करेंगे, फेमस, ठीक है। अब इस, इसका ट्रिक देखते हैं किस तरीके से आप इसको याद रख पाइएगा। तो नोटोरियस साथियों एक ऐसा व्यक्ति, ऐसा समझिए कि एक डाकू है, ठीक है, एक डाकू है, कोई भी है, मानिए कि ये इसका नाम है गब्बर, ठीक है, याद हो जाएगा हमेशा के लिए इस ट्रिक से, ठीक है। एक डाकू है और इस डाकू को हम कह रहे हैं नोटोरियस, यानी इस डाकू पर साथियों पुलिस जो है वो नोटों की बारिश कर रही है। पुलिस क्या कह रही है कि जो भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति इस डाकू को पकड़ कर लाएगा हम उसे बहुत सारा नोट देंगे। तो नोटोरियस, नोटोरियस यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसको पकड़ने के ऊपर नोट रखा गया हो, यानी पैसा रखा गया हो, इनाम रखा गया हो, नोटोरियस यानी किस वे में, वो निगेटिव वे में बदनाम है, वो कुछ बहुत, मतलब वो कुछ ना कुछ खराब काम करके भागा है, कोई क्राइम किया, कोई मर्डर करके वो भागा है, ठीक है, ये याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है साथियों न्यूएंस। न्यूएंस का मतलब होता है बहुत ही कम अंतर, ठीक है, subtle difference in colour, meaning ETC. अब देखिए एक और वर्ड इसमें आया, इसको भी आप ध्यान रखिए, सबटल। सबटल का मतलब क्या होता है, सबटल का मतलब होता है सूक्ष्म, ठीक है, ध्यान रखना आपको।
इसका मतलब क्या होता है साथियों? सबटल का मतलब होता है मतलब बहुत कम, सूक्ष्म, ठीक है। इसी को कहते हैं हम लोग शुद्ध हिंदी में सूक्ष्म, सूक्ष्म। ये भी बहुत बार पूछा गया, इसलिए मैंने आपको यहां लिखवा दिया सबटल। अब देखिए नॉन्स का मतलब क्या लिखा हुआ, सबटल डिफरेंस इन कलर, यानी कलर में बहुत ही कम डिफरेंस हो, ठीक है, कलर में बहुत ही कम डिफरेंस हो या फिर मीनिंग में बहुत ही कम डिफरेंस हो, ठीक है, तो ये इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नुएंस। अब देखिए इसको आप याद कैसे रखेंगे, तो नुएंस को आपको पढ़ना no difference, nuance no difference, nuance no difference, ठीक है। देखिए ट्यूनिंग सेम जा रहा है ना, न्यूएंस नो डिफरेंस, यानी डिफरेंस ज्यादा ना हो, ठीक है, ना के बराबर डिफरेंस हो, सूक्ष्म difference, nuance no difference, clear, याद रहेगा इस तरीके से। चलिए इसको इरेज करता हूं मैं, अगले वर्ड की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला वर्ड है वर्ड नंबर 326। अगला साथियों वर्ड नंबर 326 न्यूमिस्मैटिक्स। न्यूमिस्मैटिक्स साथियों, न्यूमिस्मैटिक्स का मतलब क्या होता है? The study of coins. Numismatics का मतलब क्या होता है? न्यूमिस, द स्टडी ऑफ कॉइन्स यानी सिक्कों की पढ़ाई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट ये है आपका वर्ड, क्योंकि ये आपका जीके में भी पूछ चुका है कि uh, सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं, बहुत बार आपके जीके में आया है, ठीक है, और ये आपके वन वर्ड में भी पूछा गया है, बहुत बार ये सिनोनिम्स में भी पूछा गया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट वर्ड, वर्ड है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। और वैसे भी ध्यान रखेंगे आप, देखिए रूट वर्ड को टिक्स, जिसके लास्ट में आईसीएस लगा हो, मतलब किसी ना किसी चीज के अध्ययन के बारे में होगा, ठीक है। और न्यूमिस का मतलब होता है कॉइन, तो कॉइन का अध्ययन, ठीक है, न्यूमिस्मैटिक्स, स्टडी ऑफ कॉइन्स, ये क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है, ये तो हमने कर लिया। अगला वर्ड है वर्ड नंबर 327। अगला वर्ड है साथियों वर्ड नंबर 327। वर्ड क्या है? नर्सरी। नर्सरी, नर्सरी का मतलब क्या होता है? The place where young plants are grown, एक ऐसा जगह जहां छोटे छोटे पौधे लगाए जाते हैं, उपजाए जाते हैं, ग्रोन, है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? नर्सरी, ठीक है। इसी को शुद्ध हिंदी में हम लोग बोलते हैं पौधशाला, नर्सरी, पौधशाला, ठीक है। अब बात करते हैं इसको आप याद कैसे रखेंगे, नर्सरी को आप याद कैसे रखेंगे। साथियों आप जब बहुत छोटे थे तो आप, आपका जो शुरुआती क्लास रहा होगा वो नर्सरी क्लास रहा होगा, ठीक है। नर्सरी आपने वर्ड उसी वक्त सुना होगा, उस वक्त आपको पता नहीं होगा कि नर्सरी पौधशाला को भी कहा जाता है, ठीक है। नर्सरी जनरली हम लोग क्या जानते हैं, छोटे बच्चे जो क्लास का जो सबसे लो लेवल होता है पढ़ाई करने का, उसी को हम लोग कहते हैं नर्सरी, ठीक है। तो साथियों नर्सरी का रियल मतलब होता है कि एक ऐसा जगह, एक ऐसा पर्टिकुलर प्लेस जहां पर किसी भी चीज का, व्यक्ति हो या फिर पौधा हो, कोई भी चीज को मतलब उसको बनाया जा रहा है, शुरुआत किया जा रहा है, ठीक है। मतलब उस, उसको ऐसा आप कहें कि उसकी शुरुआत हो रही है वहां पर, उसके करियर का शुरुआत हो रही है, वो मतलब उसको कुछ ना कुछ सिखाया जा रहा है, ठीक है, इस वे में। तो देखिए नर्सरी पौध, पौधशाला, नर्सरी जब पौधे के बारे में हो तो जहां पर छोटे छोटे पौधे उपजाए जा रहे हैं, और जब नर्सरी क्लास के बारे में हो जहां पर छोटे छोटे बच्चे को लिखना पढ़ना बताया जा रहा हो, ठीक है, तो दोनों नर्सरी, ठीक है। तो इस नर्सरी से आपको इस नर्सरी को रिलेट करना है। ये नर्सरी आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा, बच्चे वाला जो छोटे बच्चे जिसमें पढ़ते हैं, आपसे ये नर्सरी पूछेगा कि द प्लेस, आपके एग्जाम में डायरेक्ट आएगा कि the place where young plants are grown, option में ये नर्सरी अवेलेबल रहेगा, ठीक है। तो आप जब भी ये वर्ड देखिए आपको ध्यान रखना है कि जहां भी बेसिक चीजों के बारे में हो, मतलब शुरुआती चीजों के बारे में, तो उसके लिए हम लोग नर्सरी यूज करते हैं, ठीक है। चलिए अगला वर्ड क्या है, अगला वर्ड नंबर 328 ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट। ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट का मतलब क्या होता है, पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति who is oppose to enlightenment, एक ऐसा व्यक्ति जो मतलब ज्ञान का विरोध करता है, एक ऐसा व्यक्ति जो ज्ञान का विरोध करता है, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट। अगर शुद्ध हिंदी में बोले तो ज्ञानोन्नति विरोधी। देखिए इसी को आप तोड़िएगा तो क्या हुआ, ज्ञानोन्नति, मतलब ज्ञान के उन्नति में जो विरोधी हो, ज्ञान के उन्नति का जो विरोधी हो, उसी को, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट, ठीक है। अब इसका ट्रिक देखिए कैसे आप याद रखेंगे साथियों। इसमें देखिए एक वर्ड लिखा हुआ कुरान, ठीक है, कुरान। तो आप, आप जानते होंगे कि मुस्लिम का जो बहुत ही पवित्र पुस्तक है कुरान, ठीक है, मुस्लिम का बहुत ही पवित्र पुस्तक है कुरान, ठीक है, कुरान। <coughs> तो आपको याद रखना है कुरान जो है, कुरान में बहुत सारी ज्ञान की बातें लिखी हुई है, ठीक है, कुरान में बहुत सारी ज्ञान की बातें लिखी हुई है और उसको बहुत सारे लोग एंटी बताते हैं, ठीक है, A N T I anti, तो कुरान को एंटी, तो मतलब क्या है, ज्ञान। देखिए कुरान अगर आप पढ़ेंगे तो क्या होगा, ज्ञान बढ़ेगा, लेकिन उसी को एंटी बता रहे हैं, मतलब ज्ञान उन्नति में विरोधी बन रहे हैं, ठीक है, तो उसी को हम लोग कहते हैं ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट, ठीक है, person who is oppose to enlightenment. Clear साथियों, ये सिर्फ एक आपका निमोनिक था याद करवाने का, ठीक है, इसको किसी भी आप धर्म विशेष पर मत लीजिएगा, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ निमोनिक्स का एक तरीका था आपको याद करवाने का, ठीक है, इसको कभी भी अन्यथा मत लीजिएगा। चलिए अगला वर्ड है साथियों वर्ड नंबर 329। क्या है वर्ड, वर्ड देखते हैं, ऑब्सेक्वीज। ऑब्सेक्वीज का मतलब क्या होता है, फ्यूनरल राइट्स, यानी अंतिम संस्कार, ठीक है। देखिए किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद का जो प्रोसेस होता है, ठीक है, उसके बाद जो भी मतलब उनको दफनाने का या फिर जलाने का जो प्रोसेस होता है उसी को हम लोग कहते हैं अंतिम संस्कार, ठीक है, ऑब्सेक्वीज। याद कैसे रखेंगे आप इसे, देखिए इसमें बीच में आ रहा है यस यू क्यू, तो यस ई क्यू से आपको याद रखना है सीक्वेंस और यस से याद रखना संस्कार, तो सेक्वीज, सेक्वीज लास्ट वाले वर्ड को पढ़े आप, सेक्वीज, ठीक है, लास्ट वाले पोर्शन को पढ़िए सेक्वीज, यानी जिसका सीक्वेंस सीरीज में सॉरी जिसका सीक्वेंस में संस्कार हो, ऑब्सेक्वीज, ठीक है, सीक्वेंस में संस्कार हो, अंतिम संस्कार, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। फिर से एक बार मैं इस, इसको क्लियर करूंगा साथियों, ये अच्छा वर्ड था ऑब्सेक्वीज। देखिए यस यू क्यू से आपको याद रखना है सीक्वेंस में और लास्ट वाले यस से आपको याद रखना है संस्कार, तो सीक्वेंस में हो रहा है संस्कार, ठीक है, सीक्वेंस में क्या हो रहा है संस्कार, मतलब क्या, अंतिम संस्कार, ठीक है। आपने देखा होगा बहुत सारे जगह, बहुत सारे घाट में जो बहुत बहुत ज्यादा बिजी घाट होते हैं, जैसे कि आपका वाराणसी का मणिकर्णिका घाट हो गया, वहां पर क्या होते हैं कि बहुत सारे जो व्यक्तियों का जो अंतिम संस्कार होता है वो इस तरीके से लाइन बाय लाइन संस्कार होता है, ठीक है, एक साथ बहुत सारे लोग, बहुत सारे, बहुत सारी अर्थियां क्या होती है, जलती रहती है, ठीक है। तो इसी से आपको रिलेट करना सीक्वेंस में संस्कार यानी ऑब्सेक्वीज यानी अंतिम संस्कार, ठीक है। चलिए अगला वर्ड क्या है, अगला वर्ड है ऑब्सोलेट। ऑब्सोलेट अगला वर्ड क्या, क्या है साथियों, ऑब्सोलेट।
ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, इसका मतलब क्या होता है? That which is no longer in use. एक ऐसा चीज, एक ऐसा वस्तु जो अब यूज में ना हो, यानी अब प्रयोग में नहीं है वो, ठीक है, वो आउटडेटेड हो गया, पुराना हो गया, ठीक है, ओल्ड हो गया, अब प्रयोग में नहीं है, ऑब्सोलेट, ठीक है। इसको आप याद कैसे रखिएगा? तो साथियों इसको देखिए, so late, L E T को आप पढ़ेगा एल ए टी, ठीक है, ये ट्रिक है, सो लेट, ऑब्सोलेट है ना, तो, अ, ऑब्सोलेट, देखिए ये लेट नहीं है, देखिए यहाँ एल ई टी का मतलब अलग होता है और एल ए टी का मतलब अलग होता है, लेकिन एल ई टी को आपको एल ए टी ई पढ़ना है, ठीक है, तब, अ, ट्रिक के माध्यम से आप याद रख पाएंगे। तो ऑब्सोलेट को याद रखना लास्ट में सो लेट, यानी बहुत ज्यादा लेट हो चुका है ये, सो लेट, ऑब्सोलेट, ठीक है, तो ये अब बहुत ज्यादा लेट हो चुका है ये, तो यानी अब इसका कोई यूज नहीं है, no longer in use, obsolete, अब ये बहुत ज्यादा लेट हो चुका है इसलिए अब इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला साथियों ऑक्टागोन। अगला वर्ड है ऑक्टागोन, इसके बारे में सभी लोग जानते होंगे। एक वर्ड मैं, अ, सबसे पहले क्लियर करूं, पॉलीगॉन, ठीक है, पॉलीगॉन। साथियों पॉलीगॉन का देखिए, गॉन का मतलब होता है भुजा, ठीक है, भुज कहिए या फिर सॉरी गॉन का मतलब भुजा कहिए, कोण कहिए, मतलब बहुत ज्यादा हो, ठीक है, कोण भी हो सकता है, भुजा भी हो सकता है, गॉन, पॉलीगॉन, ठीक है। अब पॉली का मतलब क्या होता है? पॉली का मतलब होता है बहुत ज्यादा, ठीक है, बहुत ज्यादा मतलब, अ, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं। गॉन मतलब भुजा, कोण जो कहिए, ठीक है। तो पॉलीगॉन, पॉलीगॉन मतलब बहुभुज, याद होगा आपको। तो ऑक्टागोन के बारे में बात करें, ठीक है, ऑक्टागोन, तो देखिए गॉन मतलब क्या हो गया, भुजा, ठीक है, ऑक-, ऑक्टागोन मतलब क्या हो गया, गॉन मतलब भुजा, और ऑक्टा आगे लग गया यानी आठ, ठीक है, ऑक्टा मतलब क्या होता है, आठ, इसी को संस्कृत में हम लोग बोलते हैं अष्ट, तो यानी अष्टभुज भी बोल सकते हैं, और अगर कोई स्ट्रक्चर अष्टभुज है यानी अष्टकोण भी रहा होगा, ठीक है। तो ये याद हुआ आपको ऑक्टागोन, ऑक्टा से आप याद रख लिए आठ को, गॉन मतलब भुजा, तो ऑक्टागोन मतलब क्या होगा, अष्टभुज, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अष्टकोण, ठीक है। यहां पर, यहां पर आप साइड में लिख सकते हैं अष्टभुज, ठीक है, ये क्लियर। ऑक्टागोन यानी a plane figure with eight sides and angles. अगर साइड एट है, ऐसा समझिए ना, देखिए आप इस तरीके से समझिए कि एक स्क्वायर है, ठीक है, तो इसमें साइड कितने हैं साथियों, इसमें साइड है वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो अगर साइड फोर है तो एंगल भी तो चार है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो जिसमें जितना साइड उतना एंगल, ये क्लियर। चलिए इसको इरेज कर देते हैं। चलिए अगला वर्ड है साथियों वर्ड नंबर थ्री थ्री टू, अगला वर्ड है ऑलिगार्ची। इंपॉर्टेंट वर्ड आपके एग्जाम में पूछा हुआ वर्ड है ऑलिगार्ची। साथियों ऑली वर्ड जो है इसका मतलब होता है कुछ लोगों द्वारा, ऑली जो ये जो वर्ड है ऑली, इसका मतलब क्या होता है, कुछ लोगों द्वारा, और आर्ची का मतलब होता है शासन, तो कुछ लोगों द्वारा शासन, a government by a small group of powerful person, यानी कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति, कुछ पावरफुल व्यक्तियों द्वारा जो शासन होता है, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑलिगार्की। उसी को देखिए बहुत ही शुद्ध हिंदी में लिख दिया है, अल्प, अल्प जनाधिपत्य। ये बहुत ही शुद्ध हिंदी है, इसका मतलब मैंने आपको समझा दिया। क्या होता है कि कुछ पावरफुल लोगों द्वारा शासन को हम लोग कहते हैं ऑलिगार्की, ठीक है। तो याद कैसे रखेंगे, ऑली मतलब क्या हो गया, रूट वर्ड के थ्रू याद रखेंगे। ऑली मतलब कुछ लोगों द्वारा, ऑली, और आर्ची मतलब शासन, ठीक है। चलिए इसको इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है साथियों ऑमनीफॉर्म। अगला वर्ड क्या है, ऑमनीफॉर्म। ऑमनीफॉर्म का मतलब क्या होता है, ऑमनीफॉर्म का मतलब होता है हैविंग एवरी फॉर्म और शेप। अब देखिए यहां पर मैं कुछ बातें बता रहा हूं, आप ध्यान रखना। ओमनी, ओ एम एन आई, ठीक है, ओमनी वर्ड जहां भी आए, ओमनी वर्ड, इसका मतलब क्या होता है, ओमनी मतलब होता है, ओमनी का अगर शुद्ध, अगर इसका हिंदी में आपसे आपको बताऊं तो सर्व होता है, मतलब सभी जगह आप कह सकते हैं, ठीक है, सब कुछ, एवरीथिंग, एवरीवेयर, इस सेंस में होता है, ठीक है, ओमनी। अब देखिए ओमनी फॉर्म, फॉर्म मतलब क्या हो गया, आकृति, किस फॉर्म में है, बोलते हैं ना किस फॉर्म में है। तो ओमनी फॉर्म मतलब एक ऐसा शेप जो हर तरह के आकृति में हो, क्लियर, एक ऐसा शेप जो हर तरह के आकृति में हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ओमनी फॉर्म। ध्यान में रहेगा। फिर से, फिर से रिपीट करते हैं। देखिए ओमनी फॉर्म, ओमनी आपको ध्यान रखना है क्योंकि अगले कुछ वर्ड ओमनी ओमनी से ही है, ठीक है। तो ओमनी फॉर्म, फॉर्म मतलब क्या हो गया, फॉर्म मतलब हो गया स्ट्रक्चर, है ना, फॉर्म, शेप, तो फॉर्म, तो ओमनी फॉर्म यानी एक ऐसा फॉर्म, एक ऐसा आकृति, एक ऐसा स्ट्रक्चर, एक ऐसा शेप जो मतलब हर एक तरह के हो सकते हैं, ठीक है, जितना भी तरह का हो सकता है, प्रत्येक तरह का ये हो सकता है, उसी को हम लोग कहते हैं ओमनी फॉर्म, ठीक है। तो आपको बस ये याद रखना, ओमनी मतलब सर्व, ठीक है, हर प्रकार का, एवरीथिंग एवरीवेयर, ठीक है। अगला देखिए ओमनी जेनस, फिर से आ गया ओमनी। अब देखिए अगर आपको ओमनी का मतलब पता है, ठीक है, तो जेनस का मतलब क्या होता है, जेनस का मतलब होता है, देखिए ओमनी जेनस, ओमनी का मतलब तो आपको पता था पहले से, क्लियर। और ये जो जेनस है साथियों, इसका मतलब होता है शामिल करना, मतलब किसी को समाहित करना, बहुत चीजों को मिलाना, इसी, इसी को हम लोग कहते हैं जेनस, ठीक है। तो यानी एक ऐसा चीज जो बहुत सारे चीजों से मिलकर बनाओ, ठीक है, एक ऐसा चीज जो जिसमें बहुत सारी चीजें हो और बहुत सारी चीजों से मिलकर ये बनाओ, ठीक है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, ओमनी जेनस कहेंगे, यानी कंप्राइजिंग ऑल काइंड्स। देखिए कंप्राइज का मतलब वही होता है, जेनस कंप्राइज मतलब बहुत सारी चीजों से मिलकर बना हुआ, ठीक है, ये क्लियर। कंप्राइज मतलब क्या हो गया, समाहित करना, बहुत सारी चीजों को अपने अंदर समाहित कर लिया। तो जब बहुत सारी चीजों को अपने अंदर समाहित कर लिया तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, ओमनी जेनस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है साथियों ओमनीपोटेंट। अगला वर्ड क्या है, ओमनीपोटेंट। ओमनी का मतलब क्या हो गया, ओमनी का मतलब सर्व और पोटेंट मतलब पावरफुल। ओमनी मतलब क्या, सर्व, पोटेंट मतलब पावरफुल। देखिए रूट वर्ड के थ्रू आप कितना आसानी से आप याद रख सकते हैं। पोटेंट मतलब पावरफुल, ओमनी मतलब सर्व, तो ओमनीपोटेंट मतलब क्या हो गया, सर्वशक्तिमान।
ऑल पावरफुल, यानी उनसे ज्यादा पावरफुल कोई है ही नहीं। तो ऐसे सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति है, सॉरी एक ही है, कौन है वो? गॉड, ईश्वर, है ना। ईश्वर से शक्तिमान और कोई नहीं है। सर्वशक्तिमान किसे कहा गया? ईश्वर को, ठीक है, ऑमनीपोटेंट। चलिए आगे वर्ड अगला, ये याद रहेगा ऑमनीपोटेंट। अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है साथियों ऑमनीप्रेजेंट। अगला वर्ड क्या है? ऑमनीप्रेजेंट। अब देखिए फिर से ऑमनी मतलब सर्व हो गया, प्रेजेंट मतलब विद्यमान, प्रेजेंट है। जैसे आप बोलते हैं ना क्लास में आप जाते होंगे तो क्या बोलते हैं, जब आपके अटेंडेंस लेते थे, जब आप स्कूल में थे, जाते थे क्लास करने के लिए, तो आप अटेंडेंस में क्या बोलते थे? प्रेजेंट सर, यानी मैं यहाँ पर प्रेजेंट हूं, ठीक है, विद्यमान हूं, मैं यहाँ पर उपस्थित हूं, ठीक है। ऑमनी मतलब सर्व, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो सभी जगह उपस्थित हो, सभी जगह प्रेजेंट हो, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा कोई भी कहिए ताकत, एक ऐसा कोई भी चीज हो, ठीक है, जो सभी जगह उपस्थित हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग बोलेंगे ऑमनी प्रेजेंट। और आपको पता है कि ऐसे कौन है? वो सिर्फ और सिर्फ गॉड ही है, प्रेजेंट एवरीवेयर, ठीक है। तो सिर्फ गॉड ही यानी ईश्वर ही है जो प्रत्येक जगह विद्यमान है, ठीक है, सर्वविधायमान, इसको शुद्ध हिंदी में क्या कहा जाता है? सर्वविधायमान। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है साथियों ऑमनीसिएंट। अगला वर्ड क्या है? ऑमनीसिएंट। देखिए फिर से ऑमनी आया, ऑमनी का मतलब सर्व हो गया, सिएंट, सिएंट का मतलब क्या हो गया? देखिए साइंटिस्ट से आप याद रखिए, सिएंट मतलब ऐसा होता है ज्ञानी, ठीक है। और साइंट, अगर फिर भी इसमें कंफ्यूजन है तो इसका ट्रिक ये है साथियों, सिएंट से आप याद रखिएगा साइंटिस्ट, और साइंटिस्ट ज्ञानी होते हैं। तो यानी एक ऐसा व्यक्ति जो हर प्रकार की चीजें जानता हो, ठीक है, वो हर प्रकार का ज्ञान जानता हो, सर्वज्ञानी, ठीक है, वो हर एक चीज जानता हो, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? सर्वज्ञानी, नोइंग एवरीथिंग। और कौन ऐसा व्यक्ति है जो हर एक चीज जानता हो? वो सिर्फ और सिर्फ गॉड ही है। तो गॉड के लिए, गॉड के लिए ये ओमनी, ऑमनीसिएंट वर्ड यूज होता है, ठीक है। ये क्लियर साथियों? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये ओमनी वाला क्लियर हो गया, कहां से शुरू हुआ था ये ओमनी, ये था आपका। और भी वर्ड होते हैं इसमें नहीं दिया हुआ है, ठीक है, मैं आ, कभी कोई अलग से वीडियो में ओमनी का सारा वर्ड करवा दूंगा। देखिए ओमनी आपको सिर्फ ये रूट वर्ड याद रखने से कितना याद हुआ? Omniform, omnigenous, omnipotent, omnipresent, omniscient, ठीक है, एक साथ सारा कुछ याद हो गया। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है साथियों। अगला साथियों वर्ड नंबर 338 ओपैक। ओपैक का मतलब क्या होता है? अपारदर्शी, that which can not be seen through, यानी जिसके आर पार हम नहीं देख सकते हैं, ओपैक अपारदर्शी, ठीक है। ओपैक का मतलब क्या होता है? अपारदर्शी, यानी जिसके आर पार हम लोग नहीं देख सकते हैं, ठीक है। याद कैसे रखेंगे आप इसे? इसको आप याद कैसे रखिएगा साथियों? साथियों देखिए इसका आप प्रोनाउंसिएशन करिए तो क्या होता है? ओपैक, ओपैक, लास्ट वाला क्या है? पैक, है ना, लास्ट वाला क्या पड़ेगा? पैक। तो साथियों ये पैक का मतलब जानते होंगे, ऐसा समझिए कि ये आपका विंडो है, ठीक है, आपके रूम का विंडो है, और यहां पर किसी ने ईटा रख के या फिर ईंट रख के या कोई भी कुछ रख के इसको पैक कर दिया, ये जो आपका विंडो था इसको ईंट रखकर क्या किया, पैक कर दिया। तो आप इधर से देख पाएंगे क्या, इधर नहीं देख पाएंगे अब। तो उसी को आप याद रखेंगे ओ पैक, यानी वो जो था वो अब पैक हो गया है, यानी वो अब अपारदर्शी हो गया है, वो पैक हो गया, अब उसके आर पर हम नहीं देख सकते हैं। That, that which can not be seen through, जिसके आर पर हम नहीं देख सकते हैं अब, ठीक है, वो अब पैक हो चुका है, ठीक है, उसी को हम लोग बोलेंगे वो पैक। क्लियर। चलिए ये ट्रिक कैसा लगा आपको, याद, याद हो गया ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑप्टिमिस्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड, बहुत बार पूछा हुआ वर्ड है ऑप्टिमिस्ट। इसका मतलब क्या होता है, a person who looks to the bright side of things, एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा मतलब, अ, ब्राइट साइड को देखता हो, पॉजिटिव चीजों को देखता हो, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्टिमिस्ट, आशावादी, ठीक है। ऑप्ट का मतलब ये होता है पॉजिटिव, ठीक है, जो हमेशा, अ, मतलब ऐसा कहिए कि बुरी चीजों में भी वो पॉजिटिव चीजें खोज लेता हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्टिमिस्ट कहते हैं। क्लियर। तो ऑप्टिमिस्ट मतलब क्या हो गया साथियों, आशावादी, ये ध्यान रहेगा आपको। अब देखिए अगर आपको ऑप्टिमिस्ट पता है तो इसका एक और वर्ड है, इसके साथ एक और वर्ड है साथियों, इसका एंटोनिम्स में यूज किया जाता है पैसिमिस्ट, ठीक है, तो उसको भी आप याद रख लीजिए, पैसिमिस्ट। पैसिमिस्ट का मतलब क्या होता है, निराशावादी, तो इस, ये भी ध्यान होना चाहिए, ये भी बहुत बार पूछा गया है। पेसिमिस्ट का मतलब क्या होता है, निराशावादी, ठीक है, पेसिमिस्ट निराशावादी, ठीक है। तो ऑप्टिमिस्ट मतलब आशावादी, जो हर एक चीज में मतलब जो डिफिकल्ट सिचुएशन में भी पॉजिटिव चीजों को देखता है, और पेसिमिस्ट मतलब जो अच्छे सिचुएशन में भी, अ, निगेटिव सिचुएशन को देखता है, निगेटिव चीजों को देखता है, पेसिमिस्ट निराशावादी। ये क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए अगला वर्ड है साथियों, अ, वर्ड नंबर 340। वर्ड नंबर, अ, 340 है साथियों ओरेटर। देखते हैं क्या है ओरेटर का मतलब। ओरेटर का मतलब होता है one who makes an eloquent public speech, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो लोगों के बीच में जाकर स्पीच देता हो, ठीक है, वक्ता उसी को हम लोग कहते हैं, ठीक है, लोगों के बीच में जाकर बहुत ही बढ़िया तरीके से अपनी बात को रखता हो, उसी को हम लोग कहते हैं वक्ता, ठीक है। अब इसको आप याद कैसे रखेंगे, तो साथियों इसमें, अ, देखिए मैं फिर से लिखता हूं यहां पर ओरेटर, ओरेटर। अब ध्यान से देखिएगा बीच में यहां पर, अ, ये चार वर्ड को पढ़िए, रटो, ठीक है, रटो यानी एक ऐसा व्यक्ति जो रट कर, जो रट कर स्पीच देता हो, एक ऐसा व्यक्ति जो रट, रट कर पब्लिक स्पीच देता हो, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, वक्ता। ये आपका एक, अ, निमोनिक था, ठीक है, याद करने का एक ट्रिक था, इसको आप, अ, अन्यथा ना लेंगे, ठीक है, इसको ये एक ट्रिक था, ठीक है। ओरेटर मतलब जो रट कर याद करते हैं, ऐसे जनरली होता नहीं है, बहुत सारे ऐसे वक्ता हैं, एक से एक वक्ता हैं जो मतलब अपने मतलब, अ, उस, उनके अंदर से निकलती है और मतलब बहुत ही बेहतरीन बोलते हैं। तो सारे वक्ता जो है रट कर नहीं बोलते, लेकिन मैं, मैंने सिर्फ आपको याद करवाने के लिए ये वर्ड, ये चीजें मैंने आपको बताई है। तो ओरेटर जब भी वर्ड आएगा बीच में रटो, यानी रट कर आप पब्लिक स्पीच दें तो आप क्या होंगे, वक्ता होंगे, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा।
चलिए अगला वर्ड क्या है? ऑर्चार्ड। अगला वर्ड क्या है साथियों? ऑर्चार्ड। इसको ऑर्कार्ड भी बहुत जगह पढ़ा जाता है, ऑर्चार्ड। इसका मतलब क्या होता है? अ गार्डन ऑफ फ्रूट्स, फलों का बगीचा, ऑर्चार्ड। इसको याद आप कैसे रखिएगा? देखिए ऑर्चार्ड, तो आप देखिए ऑर्चार्ड को आप ऐसे पढ़िए, और चार, और चार, यानी और चार, अगर हम और चार पेड़ लगा दें बगीचा में तो बगीचा जो है और अच्छा हो जाएगा। अगर और चार, अगर और चार फल, फल का पेड़ हम लगा दें बगीचा में तो फल का जो बगीचा है वो और अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपको ध्यान रखना है। और चार, और चार क्या लगाना है? फल का पेड़ लगाना है, तो कौन सा बगीचा अच्छा होगा? तो फलों का बगीचा अच्छा हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। ये एक आपका ट्रिक था याद करने का। अगला वर्ड है साथियों ऑर्फन। ऑर्फन का मतलब क्या होता है? ऑर्फन का मतलब होता है अनाथ, आप सभी को पता है ऑर्फन। ऑर्फन मतलब अनाथ, a child whose parents are dead, एक ऐसा, एक ऐसा बच्चा जिसके माता पिता नहीं होते हैं, यानी जिनके माता पिता की मृत्यु हो गई, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑर्फन। तो ये बहुत ही कॉमन वर्ड था, ये आप सभी को पता भी होगा। इसी से एक और रिलेटेड वर्ड है ऑर्फनेज। ऑर्फनेज ये भी वर्ड पूछा जाता है। ऑर्फनेज का मतलब क्या होता है साथियों? इसका मतलब होता है अनाथालय। ऑर्फनेज का मतलब क्या होता है? अनाथालय, ठीक है, अनाथालय, ठीक है। देखिए ऑर्फन मतलब अनाथ, यानी जहां पर वो बच्चे रहते हैं जिनके माता पिता नहीं है, सॉरी ऑर्फन मतलब अनाथ यानी एक ऐसे, एक ऐसा बच्चा जिसके माता पिता नहीं है। और ये जो अनाथ बच्चे हैं ये जहां पर रहते हैं, जिस घर में रहते हैं, जिस स्थान पर रहते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? अनाथालय कहते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको, ऑर्फन ऑर्फनेज दोनों याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो वर्ड है साथियों ऑस्ट्रासाइज। अगला वर्ड क्या है? ऑस्ट्रासाइज। ऑस्ट्रासाइज का मतलब क्या होता है? ऑस्ट्रासाइज का मतलब होता है to turn out of society, यानी समाज से निकालना, किसी व्यक्ति को समाज से बाहर निकाल देना, ठीक है। अब देखिए इसको आप याद कैसे रखिएगा, तो ऑस्ट्रासाइज, ऑस्ट्रा को आप पढ़िएगा एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्स्ट्रा साइज, एक्स्ट्रा साइज, ठीक है, एक्स्ट्रा साइज, इस तरीके से याद रखिएगा, एक्स्ट्रा साइज, ठीक है। यानी एक ऐसा व्यक्ति जो, जिसका जो आकार था वो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया, वो दानव के जैसा दिखने लगा, ठीक है, वो क्या, जिसका आकार बहुत ज्यादा बड़ा हो गया, वो दानव के जैसा दिखने लगा, तो लोगों ने उसको समाज से बाहर निकाल दिया। एक्स्ट्रा साइज होने के कारण किसी व्यक्ति को लोगों ने, अ, समाज से बाहर निकाल दिया, ऑस्ट्रासाइज उसी को कहते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रहेगा, ऑस्ट्रासाइज को आप पढ़ेंगे एक्स्ट्रा साइज, यानी किसी व्यक्ति, एक ऐसा व्यक्ति जिसको एक्स्ट्रा साइज होने की वजह से समाज से बाहर निकाल दिया हो, ऑस्ट्रासाइज, ठीक है। To turn out of society, turn out मतलब होता है बाहर निकालना, सोसाइटी से बाहर निकालना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज के सेशन का जो अंतिम वर्ड आपका होने वाला है साथियों, वो है आपका वर्ड नंबर 344, ओवीपैरोस। वर्ड क्या है साथियों? ओवीपैरस। इसका मतलब क्या होता है? ओवीपैरस का मतलब होता है अंड प्रजक, यानी bearing eggs and not young ones. साथियों एक, इसका मतलब होता है ये कोई भी जीव जो अंडे, अंडे देते हो, है ना, जो बच्चे नहीं देते हो बल, बल्कि अंडे देते हो, अंड प्रजक, अंडे देने वाले, ठीक है। देखिए एक, एक वर्ड आप सभी जानते होंगे, ओवरी।
ओवरी, ओवरी मतलब क्या होता है? अंडाशय, ठीक है। तो आप इसी से याद रखिएगा ना, ओवरी मतलब अंडाशय, तो ओवी तो इसमें आया ना, ओवरी, ओवरी मतलब अंडाशय, तो ओवी पैरस यानी एक ऐसा आ, कोई भी चीज हो सकता है, ठीक है, एक ऐसा एनिमल या फिर एक ऐसा वर्ड जो क्या करते हैं वो अंडे देते हैं, ठीक है, ओवी पैरस, तो ओवी से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। ओवी इसका रूट वर्ड था, ओवी पैरस, अंड प्रजक यानी अंडे देने वाले, ठीक है। तो साथियों आशा करते हैं ये जो आपका प्लिंथ टू पैरामाउंट का जो वर्ड नंबर एन और ओ का मैंने जो भी वर्ड वोकैब कराए हैं ट्रिक के माध्यम से, ये सारे वोकैब आपको बहुत अच्छे तरीके से याद हो गए होंगे। और ये आपका शिक्षक दिवस स्पेशल था और आशा करते हैं कि आप सभी को सारा वोकैब याद हो गया होगा। आपको फिर से शिक्षक दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका दिन शुभ हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। Thank you. जय हिंद।